नमस्कार शिक्षार्थियों NIOS के स्टूडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम भारतीय दर्शन के कोड संख्या तीन पुस्तक दो, अध्याय अठारह के Panchkosh vivek का अध्ययन करने जा रहे हैं। मैं आपके साथ हूँ डॉक्टर कपिल गौतम, सहायक आचार्य, संस्कृत विभाग, मानविकी एवं समाज विज्ञान विद्यापीठ, वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय, कोटा, राजस्थान। आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ, हार्दिक स्वागत करता हूँ। आत्मा जब सभी जगह है तो उसकी प्रतीति हमें क्यों नहीं होती? हम कहते हैं कि आत्मा प्रत्येक स्थान पर है, आकाश के समान सर्वव्यापक है, तो फिर उसकी प्रतीति हमें क्यों नहीं होती? आत्मा जब हमारे भीतर ही विद्यमान है तो हम उसे अनुभव क्यों नहीं कर पा रहे हैं? आत्मा जब कर्ता और भोक्ता नहीं है तो वह क्यों कर्ता और भोक्ता बन जाता है? इसका कारण है पंचकोश। अर्थात आत्मा जो है वो पांच गुफाओं के अंदर विद्यमान है, पांच कोशों के अंदर विद्यमान है, तो इसीलिए उसकी प्रतीति हमें नहीं हो पा रही। इसीलिए वह ज्ञाता, कर्ता और भोक्ता के रूप में हमको प्रतीत हो रही है, जबकि वह ऐसी नहीं है। तो पांच कोशों से आवृत है, इसलिए न तो उसका ज्ञान हो रहा है हमें और ना ही वह कर्ता और जीव के रूप में परिवर्तित हो रही है। जैसे एक तलवार है, उस तलवार को हम जब पांच म्यान में रख दें तब वह तलवार उस रूप में प्रतीत नहीं हो सकती जिस रूप में वह बाहर रूप में प्रतीत होती है। तो इस पाठ के अध्ययन के दौरान हम किस चीज़ का अध्ययन करेंगे? इस पाठ के अध्ययन के दौरान हम अध्यारोप के स्वरूप का ज्ञान करेंगे, अपवाद के स्वरूप का ज्ञान करेंगे, पंचकोशों का ज्ञान करेंगे, अरुंधति प्रदर्शन न्याय का ज्ञान करेंगे, पांच कोश कौन-कौन से हैं उन कोशों को समझेंगे। इस पाठ के दौरान इन सब चीज़ों का हम अध्ययन करने जा रहे हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि अध्यारोप क्या है। देखिए, अध्यारोप और अपवाद ये दो ऐसी विधियां हैं जिसके माध्यम से अद्वैत वेदांत में आत्म तत्व का ज्ञान प्राप्त कराया जाता है। अध्यारोप क्या है? अध्यारोप का मतलब होता है आरोप और अपवाद का मतलब होता है हटाना। आरोप और हटाने, इस दोनों विधियों के माध्यम से हम आत्म तत्व का उपदेश प्राप्त करते हैं अद्वैत वेदांत में। वेदांत सार में सदानंद योगींद्र कहते हैं, स गुरु परम कृपया अध्यारोपापवाद न्यायेन ऐनम उपदिशति, कि वह गुरु जो है वह परम कृपया अर्थात परम करुणा से अध्यारोपापवाद न्यायेन, अध्यारोप और अपवाद न्याय से एनम, एनम किसको? आत्म तत्व को उपदिशति, उपदेश देता है। आत्म तत्व को उपदेश करता है किससे? अध्यारोपापवाद न्यायेन, अध्यारोप और अपवादन न्याय से। तो अध्यारोप क्या है? असर्पभूतायाम रज्जो सर्पारोपवद वस्तुनि अवस्त्वारोप है अध्यारोप है। वस्तु सच्चिदानंदानंताद्वयं ब्रह्म अज्ञानादि सकल जड़ समूहो अवस्तु। अर्थात कि जो सर्प नहीं है ऐसी रस्सी में सर्प के आरोप के समान वस्तु पर अवस्तु का जो आरोप है वो अध्यारोप है। कहने का आशय यह है कि आप अंधकार में गए और अंधकार में आपने एक रस्सी देखी, वो रस्सी जो है वो आपको सर्प के रूप में प्रतीत हो रही है। अब आपको ये पता नहीं है कि ये रस्सी है, तो जो सर्प नहीं है ऐसी रस्सी में सर्प की प्रतीति हो रही है। वस्तुतः रस्सी सर्प नहीं है पर फिर भी सर्प की प्रतीति हो रही है। अर्थात जो सर्प नहीं है ऐसी रस्सी में सर्प की प्रतीति अध्यारोप है। उसी प्रकार वस्तु पर अवस्तु का आरोप अध्यारोप है। वस्तु क्या है? वसति तिष्ठति यत् तद्वस्तु, अर्थात जो सर्वदा स्थित होती है, किसी भी काल में जिसका बाध नहीं होता, वह वस्तु है, जैसे ब्रह्म। और अवस्तु क्या है? न वसति तिष्ठति यत् तद अवस्तु, जिसका ज्ञान हमें केवल प्रतीति काल में हो रहा है वह अवस्तु है। क्यों? क्योंकि उत्तर ज्ञान से उसका बाध हो जाता है, जैसे रस्सी में सर्प की प्रतीति। इसको ऐसे समझिए कि रस्सी में जिस प्रकार सर्प का आरोप है उसी प्रकार वस्तु पर अवस्तु का आरोप है। वस्तु क्या है? ब्रह्म। अवस्तु क्या है? यह समस्त देह, इंद्रिय, अंतःकरण, जगत, यह जो है यह अवस्तु है। इसका आपने वस्तु पर आरोप कर दिया तो यह अध्यारोप है। जैसे अंधकार में रस्सी पर आपने सर्प कर दिया, रस्सी सर्प नहीं है पर सर्प का आरोप कर रहे हो। उसी प्रकार ब्रह्म न ज्ञाता है न करता है भोगता है, पर फिर भी उसमें आप जो है अनात्म वस्तुओं का आरोप करके उसको ही जीव बना देते हो, ब्रह्म को ही जीव बना देते हो, जबकि ब्रह्म जीव नहीं है। इसको हम कहते हैं अध्यारोप। अध्यारोप को अद्वैत वेदांत में अध्यास के नाम से भी जाना जाता है। अध्यास क्या है? स्मृति रूप है, परत्र पूर्व दृष्टावभास है। अर्थात स्मृति रूप और जो पूर्व दृष्ट है, सर्प अथवा अनात्म पदार्थ, उसका संस्कारवश अथवा ब्रह्मवश परत्र रज्जु अथवा ब्रह्म में जो अवभास है वह अध्यास है। यानी कि जब आपने अंधेरे में रस्सी को देखा और रस्सी को देखकर आपको सर्प का भ्रम हो गया, तो यहाँ पर जो सर्प है वो कैसा है? एक तो आपको सर्प की स्मृति है, स्मृति रूप है वो। क्यों? क्योंकि उसका विषय पास में नहीं है। स्मृति किसको कहते हैं? असन्निहित विषयत्व, जिसका विषय जो है वो आपके पास नहीं होता, दूर होता है, दूरस्थ होता है, निकटस्थ नहीं होता, उसको हम कहते हैं असन्निहित विषय। तो जो स्मृति रूप है, ये स्मृति का विषय है क्या? सर्प।
और दूसरा, इस सर्प को आपने पहले कभी देखा है, सर्प नाम की वस्तु को आपने पहले कभी देखा है, तो सर्प के दो लक्षण हो गए, एक तो स्मृति रूप और पूर्वदृष्ट। उसका परत्र अवभास अर्थात रस्सी में जो अवभास है, वो रस्सी में जो बाधित ज्ञान है वो अध्यास है। इसी प्रकार ब्रह्म में आपने जीव का जो अवभास है वह अध्यास है। क्यों? क्योंकि जीव जो है वो अनादिकाल से वासना के रूप में आपके अंदर विद्यमान है, यही ज्ञाता कर्ता और भोक्ता के रूप में चला आ रहा है। तो आप ब्रह्म को ही ज्ञाता कर्ता भोक्ता समझ करके, जीव समझ करके इस जगत में कार्य करना शुरू कर देते हो। यह कहलाता है अध्यास। स्मृति रूप पूर्वदृष्ट का परत्र अवभास। अवभास क्यों कहते हैं इसको? अवभास मतलब बाधित ज्ञान। उत्तर ज्ञान से जो बाधित होता है, कालांतर में जो बाधित होता है उसको हम कहते हैं अवभास। जैसे रज्जु के ज्ञान से अथवा रस्सी के ज्ञान से सर्प निवृत्त हो जाता है, आत्मज्ञान से जिस प्रकार जीवत्व का कर्तृत्व और भोक्तृत्व समाप्त हो जाता है, वही अवभास है। अतः सर्प का रज्जु पर जो आरोप है वह अध्यास है। अनात्म वस्तुओं का देह, इंद्रिय, अंतःकरण और जगत का आत्म पर अथवा ब्रह्म पर जो अवभास है वह अध्यास है। अध्यारोप और अध्यास एक ही है। अब है अपवाद। हमने बताया था कि गुरु जो है वो शिष्य को आत्म तत्व का उपदेश जो है वो अध्यारोप और अपवाद के माध्यम से देता है। अध्यारोप हमने समझ लिया है, अब हम समझते हैं अपवाद क्या है। अपवादो नाम रज्जु विवर्तस्य सर्पस्य रज्जु मात्रत्ववद वस्तु विवर्तस्य अवस्तुनो अज्ञानादेः प्रपंचस्य वस्तु मात्रत्वम। अर्थात जिस प्रकार रज्जु का विवर्त सर्प रज्जु मात्र ही होता है, उसी प्रकार वस्तु का विवर्त जो अवस्तुभूत अज्ञानादि प्रपंच है उसका वस्तु मात्र ही शेष रह जाना अपवाद है। इसको इस तरह से हम समझते हैं कि अध्यारोप में आपने क्या किया था? वस्तु पर अवस्तु का आरोप किया था, ब्रह्म पर आपने अनात्म वस्तुओं का आरोप किया था, देह इंद्रिय अंतःकरण जगत का किया था, रस्सी पर आपने सर्प का आरोप किया था। अपवाद उसके जस्ट विपरीत है, उसके जस्ट अलग है कि अपवाद में क्या होता है कि जो सर्प है वही शेष रह जाता है, जो रस्सी है बस वही सर्प वही शेष रह जाती है, और जो ब्रह्म है वस्तु है वही शेष रह जाता है। उसको हम कहते हैं अपवाद। अर्थात रज्जु का विवर्त सर्प वो हट जाता है और रज्जु शेष रह जाती है। वस्तु का विवर्त जो अवस्तु है, देह इंद्रिय अंतःकरण जगत जो है वो हट जाता है, वस्तु मात्र शेष रह जाती है। इसको हम कहते हैं अपवाद। अध्यारोप और अपवाद जो है उन दोनों में अंतर यह है कि अध्यारोप में हम कारण से कार्य की ओर आते हैं, अर्थात वस्तु से अवस्तु की ओर आ रहे हैं, रस्सी से हम सर्प की ओर आ रहे हैं।
जबकि अपवाद में हम क्या कर रहे हैं? कार्य से कारण की ओर जा रहे हैं। तो कारण से कार्य की ओर आना अध्यारोप है और कार्य से कारण की ओर आना अपवाद है। अर्थात यहाँ हम सर्प से रस्सी की ओर आ रहे हैं, यहाँ हम अवस्तु से वस्तु की ओर आ रहे हैं। तो इस प्रकार से जो है वो अध्यारोप और अपवाद के माध्यम से अर्थात आवृत कर दी किसी वस्तु को और फिर हटा दी, तो उस वस्तु का ज्ञान हो गया। उस वस्तु का आत्मज्ञान कराने के लिए आपको पहले प्रपंच का ज्ञान कराना जरूरी है कि किस प्रकार आत्म तत्व से यह विश्व बना है। फिर जब ये विश्व आपने बता दिया, ब्रह्म से यह विश्व कैसे बना यह बता दिया, फिर आपको यह बताना है कि ब्रह्म विश्व में ये वस्तु नहीं है, ब्रह्म विश्व में यह वस्तु नहीं है, ब्रह्म विश्व में यह वस्तु नहीं है, तो फिर उस चीज का ज्ञान आपको हो जाता है। यह टेक्निक जो है ये अद्वैत वेदांत का एक अपना ही स्पेशल स्टाइल है जिसका नाम है अध्यारोप अपवाद न्याय। अब हम आते हैं पंचकोश पर। हमने कहा था कि जो आत्मा है वह गुफाओं में विद्यमान है और एक गुफा दूसरी गुफा के अंदर है। ऐसी पांच गुफाएं हैं, ऐसे पांच कोश हैं जिनको हम पंचकोश कहते हैं। कठोपनिषद में कहा है, ऋतम पिबंतो सुकृतश् लोके गुहां प्रविष्टो परमे परार्धे छाया तपौ ब्रह्मविदो वदंती पंचाग्नयो ये च त्रीणचिकेता। अर्थात पुण्यों के फलस्वरूप लोक में श्रेष्ठ स्थल अर्थात हृदय प्रदेश में परब्रह्म के परमोच्च निवास अर्थात हृदय की गुफा में स्थित ऋत अर्थात सत्य का पान करने वाले दो जीवात्मा और परमात्मा छाया और आतप पूर्व और धूप के सदृश रहते हैं। ब्रह्मवेता ऐसा कहते हैं। और तीन बार नचिकेताग्नि का चयन करने वाले तथा पंचाग्नि का यज्ञ करने वाले गृहस्थी जन भी ऐसा ही कहते हैं। का आशय क्या है? कहने का आशय है कि जो आत्मतत्व है वह कहाँ है? गुहाम प्रविष्ट, कि वह गुफा में प्रविष्ट है। गुफा में प्रविष्ट मतलब पंचकोशों के अंदर विद्यमान है, यानी जो आत्मा है उस पर पांच लेयर चढ़ी हुई है, एक के ऊपर एक। इसलिए आत्म तत्व की प्रतीति हमको भली प्रकार से, सम्यक प्रकार से नहीं होती। हम उस आत्मा को जीवात्मा के रूप में लेते हैं, हम उस आत्मा को कर्ता और भोक्ता समझते हैं, जबकि वह ऐसी नहीं है। क्यों? क्योंकि वह आत्मा तो अन्य पांच कोशों के पश्चात हमको प्रतीत हो रही है। तो वो पांच कोश कौन कौन से हैं? पहला है अन्नमय कोश, दूसरा है प्राणमय कोश, तीसरा है मनोमय कोश, चौथा है विज्ञानमय कोश और सबसे अंत में है आनंदमय कोश। पहले चर्चा करते हैं अन्नमय कोश को। इस अन्नमय कोश को प्राणमय कोश ने, प्राणमय कोश को मनोमय कोश ने, मनोमय कोश को विज्ञानमय कोश ने और विज्ञानमय कोश को आनंदमय कोश ने ढक रखा है।
यह व्यक्ति पर निर्भर करता है कि क्या सिर्फ़ शरीर के तल पर ही वह जी रहा है या उससे ऊपर आवरणों में या किसी तल पर जीने का अर्थ है हमारी चेतना और जागरण की स्थिति। यानी यदि आपको केवल जागृत अवस्था में ही जीवात्मा की अनुभूति हो रही है तो आपका स्तर बहुत कमज़ोर है, आपका स्तर बहुत नीचा है। क्यों? क्योंकि इसके ऊपर ऑलरेडी चार जो लेयर्स हैं, उन चारों लेयर्स का ज्ञान करना भी हमारा लक्ष्य है। हमको अभी जीवात्मा के रूप में तो आत्म तत्व का की अनुभूति हो रही है, पर जो ऊपर के जो कोश हैं, उनकी प्रतीति हमको नहीं हो रही है। तो हम अन्नमय कोश पर पहले चर्चा करते हैं। अन्नमय कोश क्या है? अन्न का सात्विक अर्थ है पृथ्वी का रस। पृथ्वी से जल, अनाज, फल, तरकारी, घास आदि पैदा होते हैं। उन्हीं से दूध, घी, मांस आदि बनते हैं। यह सब अन्न कहे जाते हैं। इन्हीं के द्वारा रज और वीर्य का निर्माण होता है और इन्हीं से शरीर का निर्माण होता है। अन्न द्वारा देह बढ़ती है, पुष्ट होती है और अंत में अन्न रूपी पृथ्वी में ही भस्म होकर सड़ गलकर मिट जाती है। अन्न से उत्पन्न होने वाला और उसी में जाने वाला यह देह अन्नमय कोश कहलाता है। शरीर ही अन्नमय कोश है। स्थूल शरीरम अन्न विकारत्वाद हेतोर अन्नमय कोशो जागृत च उच्यते। कहने का आशय क्या है कि यह हमारा जो स्थूल शरीर है, यह स्थूल शरीर जिस आत्मा को बांधे हुए है, वह जो कोश है, उस जीवात्मा का जो कोश है, यह स्थूल शरीर, अस्थि, मांस, रुधिर का जो यह पिंड है, यह अन्नमय कोश है। क्यों? क्योंकि यह अन्न से बढ़ता है। अन्न को खाने से यह बढ़ता है, इसलिए यह अन्नमय कोश है और इसकी प्रतीति जागृत अवस्था में होती है। अब यह अन्नमय कोश जो है, यह चार प्रकार का है, अर्थात शरीर चार प्रकार के अद्वैत वेदांत में कहे गए हैं। एक है जरायुज। जरायुजानी जरायुभ्यो जातानी मनुष्य पशुआदिनी। जरायु अर्थात गर्भाशय से उत्पन्न होने वाले मनुष्य पशु आदि जरायुज हैं। अंडज। अंडजानी अंडेभ्यो जातानी पक्षिन नगादिनी अर्थात अंडों से उत्पन्न होने वाले पक्षी सर्प आदि अंडज हैं। उद्भिज स्वेदजानी स्वेदेभ्यो जातानी यूक मशकादिनी अर्थात पसीने से पैदा होने वाले जुए मच्छर आदि स्वेदज हैं। और जो उद्भिज हैं वो क्या है? उद्भिजानी भूमि उद्भिज्य जातानी कक्ष वृक्षादिनी अर्थात धरती को फोड़ करके उत्पन्न होने वाले तृण वृक्ष आदि उद्भिज हैं। विश्व में ये चार ही प्रकार के शरीर पाए जाते हैं। पशु मनुष्य आदि के जरायुज, पक्षी सर्प आदि के अंडज और जुए मच्छर आदि के स्वेदज और तृण वृक्ष आदि के उद्भिज। ये अन्नमय कोश हैं।
इस प्रकार हमने इस पाठ के दौरान यह देखा कि जो स्थूल शरीर हैं वो कितने प्रकार के हैं। शरीर जो हैं वो तीन प्रकार के कहे गए हैं, चार प्रकार के कहे गए हैं। उनमें स्थूल शरीर, सूक्ष्म शरीर और कारण शरीर हमने देखा। और स्थूल शरीरों में हमने अभी जरायुज, अंडज, उद्भिज और स्वेदज को देखा है। आशा करता हूँ शिक्षार्थी जो हैं वो इन सभी तथ्यों का सम्यक प्रकार से अध्ययन कर चुके होंगे, सम्यक प्रकार से अवबोध कर चुके होंगे। इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे। अभी के लिए नमस्कार।